हमिरपुर की ननी योगा गर नीदी डोगरा ने योग में वर्ल्ड रिकोर्ड बनाया है और इस वार नीदी डोगरा ने प्रणव आसन में योगा वर्ल्ड बुक ओफ रिकोर्ड में अपना नाम दर्श करवाया है 11 साल की नीदी डोगरा हमिरपुर जीला के चोरी ख्यूंड की निवासी है और पिछले कुछ सालों से योगा में कई प्रकार के अवर्ड जीत कर हमिरपुर का नाम रोशन कर चुकी है गद 20 माई को अखिल भारती योग संग के द्वरा आयोजित ओनलाइन वर्ल्ड योग चैलेंज का आयोजित किया गया था जिसमें 45 मिनट थे रहकर प्रणव आसन लगाकर वर्ल्ड रिकोर्ड बनाया गया है जिसकी एपस में प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी नीदी डोग प्रणव आसन में 45 मिनिट तक आसन लगाया है और ओनलाइन प्रत्योगिता में रिकोर्ड कायम हुआ है उन्होंने बताया कि वे सुबह शाम तीन गंटे तक प्रेक्टिस करती हैं और उनके कोच उनके पीता हैं जो हर्स में उनकी मदद करती हैं अगी लाइब योगा वर्ड रिकोर्ड चैलेंज को भी मैंना अग्सेप्ट कर लिया है और उसका साटिफिकेट प्रविस्न भी आ गया है योगा गल के नाम से जाने जाने वाली निदी जोगरा के पिता शर्शी कुमार जोगी ने बताया कि निदी की मेहनत रंगलाई है और उनलाइन प्रत्योगिता में 45 मिनिट में प्रेणब आसन लगा कर रखा है जिससे रिकोर्ड कायम हुआ है उनने बताया कि बेटी का कोज होने के नाते आज मुझे अपने बेटी पर नाज हो रहा है यह प्रत्योगिता 20 मेली 2020 को अखल भारती योग महासंग के फेस्बुक पेज पे लाइव हुई थी ये बर्ल्ड रिकॉर्ड चैलेंज प्रत्योगिता उन्होंने निकाली थी जिसमें 9 अलग अलग प्रकार के आसन थे उन आसना में से एक आसन प्रणव आसन था जिसमें निधी दोगरा बेटी ने चैलेंज एकसेप्ट किया था और इस आसन में निधी दोगरा ने लगवख 45 मिनट इस आसन में रुकी थी और उसके बाद इसकी जो फॉर्मेल्टी जैसे ये वीडियो बन की जो लाइव हुआ वो टेकनिकल कमेटी जो योगा वर्ल्ड गुप की है उसके पास ये गई निधी डोगरा की माता निशा कुमारी का कहना है कि पहले भी निधी ने बहुत से इनाम जीते हैं लेकिन वर्ल्ड लेवल की पहली प्रत्यकिता जीती है और इसमें बीजेता बनी है तो बहुत ज़्यादा खुशी है आपको बता दें कि निधी डोगरा ने हिमाचल को टैलेंट रियल्टी शो केके एस्टी अवाज हिमाचल योगा चेंपियनशिप बिजेता हिमाचली शान योगरतन अवार्ड मिल चुका है